मशूर कॉमेडियन किंग कपिल शर्मा एक बार फिर से पिताब बन चुके हैं जे हाँ दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बीते कुछ दिनों पहले ही कपिल की पतनी किन्य चत्रत ने एक प्यारे से बेटे को जन दिया है ऐसे में देखा जाए तो कपिल के घर में खुशी का माहौल है एक बार फिर से खुशीयों की लहर दोड़ पड़ी है और कपिल शर्मा ने इस गुड न्यूज को अपने फैंस और करीबियों के बीच शेयर किया था सोशल मीडिया के जरिए तब से लगातार कपिल को ना सिर्फ फैंस की तरफ से बधाई शंदेश मिले हैं बल्कि उनके परिवार के सदस्यों की तरफ से उनके रिष्तेदारों की तरफ से और साथ ही साथ बॉलिवूर्ड इंडस्टी के सितारों की तरफ से भी लेकिन इस दोरान बात की जाए कपिल शर्मा के परिवार की बारे में तो पूरे ही परिवार में जशन का माहौल देखने को मिल रहा है पूरा ही परिवार जशन की माहौल में डूबा हुआ है चलिए हूँ आपकी होस्ट प्रान्शिराठो दरसल जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि जहां एक और कपिल शर्मा एक पर फिर से पिता बन चुके हैं नन्नी सी बेटी अनायरा शर्मा के बाद कपिल की जिंदिगी में एक और नया महमान आ चुका है ऐसे में कपिल और गिन्न जश्न में डूबा हुआ नजर आया है आई आपको बताते हैं हमारी इस रिपोर्ट के जरिये कॉमेडी किंग कपिल शर्मा जहां एक और एक पर फिर से पिता बन चुके हैं तो वहीं कपिल के घर खुशियों की लहर दोड़ पड़ी है कपिल इन दिनों अपनी मा, अपनी पत्नी और अपने दोनों बच्चों के साथ वक्त बिता रही हैं तो कपिल शर्मा की अमरत सर की घर में भी जश्न का माहौल देखने को मिला है जिहां जूनियर कपिल आने की खुशी में अम्रस्षर में उनके घर में जश्न मनाया जारा है दरसल जानकरी के लिए आप सभी को बता दें कि कपिल ने अपना बचपन शिवनगर कॉलोनी इस्तित अपनी बुआ के पास बिताया है ऐसे में देखा जाए तो कपिल के भाई अशोक कुमार बेहन गीता मौसी शिला और मौसा जी ने इस खुशी को लेकर जम कर डांस भी किया है वेल जानकरी के लिए आप सभी को बता दें कि खबरे आ रही है कि सारे जशन को कपिल शर्मा उनकी मा जनक रानी और उनकी पतनी गिनी ने मुंबई से लाइव मोबाईल में देखा कपिल शर्मा की बेहन गीता ने कहा कि वह जूनियर कपिल की आने से बेहत खुश है वहीं शिवनगर में रहने वाले सभी लोग जशन में डूबे हुए हैं जिहां शिवनगर में जशन मनाया गया है उनके परिवार में इतना ही नहीं कपिल की बुवा जी के मुताबक ये भी सामने आया है कि शिवनगर में रहने वाले कपिल के मौसा जी के घर में भी जश्न का माहौल है और कपिल के भाई अशोक शर्मा लटू लेकर पहुँच गए कपिल के दोस्त नरेंद्र ने भी बधाई दी पूरे परिवार को और इस दोरान देखा जाए तो सभी जश्न में डूबे हुए नजर आए हैं वेल हमारी इस रिपोर्ट में आप देख रहे होंगे कपिल शर्मा की घर की एक खुबसुरत तस्वीर सभी एक साथ बैठे हुए हैं और जश्न में डूबे हुए नजर आए हैं और बेहद खुश भी नजर आ रहे हैं सो फ्रेंड्स आपने हमारी इस रिपोर्ट में देखा कि किस तरह से कपिल की परिवार में जश्न का माहौल देखने को मिला है अमरित सर में सभी जश्न में डूबे हुए नजर आए हैं और एक दूसरे को लड़ू खिलाते हुए नजर आए हैं वेल देखा जाए तो कपिल शर्मा के घर जब से बेटा आया है तब से लगातार हर कोई जश्न में डूबा हुआ नजर आ रहा है हमारे इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज और हमारे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेर करना ना भूले